हें गाल्स, वल्कम टू, सक्सेस दिलिप में दिलिप कुमार अश्वागत हैप का इस वीडियो में, तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में न्यूँ रिकुर्मेंट की डिसकस करने जा रहे हैं, जो की वेकेंसिज आपकी आउट की गई है, मारती सुजिकी इंडिया लेमेंटे है उस तरह से vacances निकाली गई है पहली बात यहां पर की फिलाल जो हमारी crisis है pandemic के कारण vacances नहीं आ रही है government से तो फिलाल जहां पर भी vacances आ रही है guys जिन्हें भी as a apprenticeship के तोर पर जाफिर as a experience के तोर पर आप jobs करना चाते हैं तो great opportunity है फिलाल अभी time में तो जो भी candidate eligible हैं जरूर reply किज़ेगा हम official notice के जरीए totally discuss करेंगे इसमें क्या LGBT condition selection process बगरा क्या होगा form फिल करके भी इस वीडियो में बताऊंगा कि form आपको कैसे फिल करनी है तो किसी भी चीज़ की आपकी डाउट नहीं होगी इस वीडियो को देखने के बाद तो चले स्टार्ट करते हैं इससे पहले में बताना चाता हूं चैनल पर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब किज़ेगा इसी तरह की अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक करें और अपने दोसों तक जरूर शेयर करें तो गाई सबसे पहले हम डिसकस करेंगे अपरेंडिसिप इंगेजमेंट जो की रिसेंटले आउट के गई है वेकंसी आपकी अपरेंडिसिप की उसके बाद हम वर्कमेंड में देखेंगे जॉब्स वाली सबसे पहले डिटेल्स की डिसकस करें तो यहां पर अप्लाइ करने के लिए आपके पास आईटिया की पास डिगरी होनी चाहिए अपरेंग वाले अपलाइ नहीं कर सकते हैं आपकी रिजल्ट आ चुकी है चाहिए वो नेट वाली हो स्कूल वाली हो आप अपलाइ कर सकते हैं अपका सेशन कंप्लीट हो चुका है आप अपलाइ कर सकते हैं सेशन मतलब रिजल्ट आपको आ जानी चा 18 से कोई भी फर्ग इनको नहीं पड़ता है 18 से 23 के बीच में आपकी यह होनी चाहिए विगॉस यह एक प्राइवेट और्गनाइजसन है तो जितने भी इसका अलग रूल्स होता है वो ध्यान रखेगा तभी आप अप्लाइ किसेगा आपकी यह इसके अंडर में आती है आप इसबल हैं तो जरूर अप्लाइ करें यहां पर एक चीज क्वैलिफिकेशन से रखी गई है आईटी आई पास आउट होनी चाहिए गौवर्मेंट आईटी आइस वनली यह कोई फर्क नहीं बढ़ता है गौवर्मेंट एप्रूब्ड होना चाहिए यह गौवर्मेंट आई तो जिसलेक्शन ब्रॉसेस आपका होगा उनला टेस्ट होगा जो कि एटेक्निकल ब्रेक्स होता है होगाasta करने आपको professional interview एक basic इसा interview होता है personal होता है उसके बाद यहाँ पर आपकी selection हो जाती इंटरव्य के लिए टकूते है तो then medical भी होता है लेकिन simple होता है basic सा सब कुछ होता है उसके बाद exams निकलने के बाद color blindness आपका है तो आप अभी मत apply किसे क्योंकि इसमें color blendness को नहीं लिया जाता है आप result कर दिये जाओगे आगे इसकी form online ने आपको fill करनी है कैसे fill करनी है मैं बताऊंगा 31 मही 2021 तक इसकी जो last date है form fill करने की तो अच्छा खासा समय है और मैंने आपको पहले सुचित किया है तो दिन में अराम से apply करें इसी बात नहीं है अकबकाने की आप नहीं guys हजारों candidate मेरे पास ऐसे message आते हैं कि मैं क्या बताऊं sir jobs लगवा दीजे घर में बहुत problem है financial की तो hopefully ये benefits से आप उन तक वीडियो जरूर पहुचाएगा ताकि वो लोग भी apply कर सकें guys अगर आप नहीं भी apply करना चाते हैं लेकिन वहां तक जरूर पहुचाएगा ताकि किसी की help हो जाए एक बहुत बड़ी जिम्मदारी होती है आज कल की date में तो ये basic information है आपकी apprenticeship के लिए और कुछ चीजे हैं जो कि मैं बता देता हूँ जितने भी candid apprenticeship के लिए apply करना चाते हैं जो आपकी passing year ITI की होगी 2019, 2020 या फिर 2020 की ही होनी चाहिए तो ये apply कर सकते हो आ आपका previous है तो apply आप नहीं कर सकते हैं चले finally हम आप हम discuss करते हैं temporary workman की यहाँ पर आपकी temporary workman के लिए hire की गई है सब का training आपका गुड़गाओं मानेसर में होगा apprenticeship वालों का भी और jobs के लिए लेकिन apprenticeship का जो tenure होगा एक साल की होगी और यहीं पर मैं बात करूँ आपकी workman की त workman के लिए अगर आप यहीं पर apprenticeship करते हैं तो 15-16,000 के बीच में आपको 17,000 भी अभी क्योंकि यह है actually Japanese company जो की increase करती रहती है हमेशा increasement यहाँ पर होती है तो आपको 20-25 के अंडर में भी salary मिल सकती है और 16-18 के बीच में आपको यहाँ पर स्टैपन मिल सकती है apprenticeship वालों के age 18 साल से लेकर 26 year होनी चाहिए तो इसमें 3 साल जादा है 18-26 eligible हैं जरूर apply करें ITI, NCVT, SCVT वाले दोनों apply कर सकते हैं आपने किसी भी trade से pass out किया है does not matter आप eligible है apply करने के लिए यहाँ पर job trail apply करना चाहते हैं उसके लिए कोई भी restriction नहीं आपका कब आपने pass out किया है simple आप कभी भी pass out हैं चाहिए आप 1990 में क्यों ना pass out हैं लेकिन आगर आपकी is clear है मतलब मैं example के लिए बता रहूं आप 2017 में pass out हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप apply कर सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर भी selection process आपकी online assessment एक technical test होगा जो कि मारति सुझ की आपको लेगी on board then qualify करने के होगा फिर आपकी medical होती है देन आपकी यहाँ पर selection and training आपकी start हो जाती है तो hopefully LGBT किर्चेरिया selection process is limit वेगरा सब कुछ समझ में आ चुका होगा आपको अब हम बात करते हैं कि form आपको कैसे fill करनी है तो apply now पे simple यहाँ पे link मिलेगा description में link को open किस देगा तो यहाँ पे दो तरह क आपकी opening vacancies दिखाए देगी अगर आप apprenticeship के लिए apply करना चाते हैं तो apprenticeship में करें temporary workman में apply करना चाते हैं तो इसमें fill करें और मेरी राई यही होगी recommended होगी कि दोनों apply किस देगा आप कहीं न कहीं अगर हो जाए by luck क्योंकि इसमें luck ज्यादा important है क्योंकि वही student को यह higher ही करता है आपने कई वारेशा भी comment अभी नीचे देखिएगा कि मैंने कब बे apply किया है बहुत पर apply किया है लेकिन कोई reply नहीं आता है फिगाउस के marks basis पे देखर भी उस तरह की and आप apply करते हैं कितना जल्दी apply करते हैं बहुत सारी क्रिशेरिया को follow करते हैं वो मारतियों सुझ की यहा उसके बाद interactions आपको follow करना है सभी यहाँ पर 31 मही तक apply कर सकते हैं उसके बाद नीचे आने है नीचे आने के बाद email एड़ी email verification होगा अपना email एड़ी fill करें और submit करें उसके बाद एक OTP जाएग email पे OTP देखके अंडर करना है आपको उसके बाद OTP चला गया होगा OTP देखक पे क्लिक करें अब आपकी यहाँ पे personal details आपको fill करनी होगी सबसे पहले आपको अपना photo एक upload करना होगा देख सकते हैं एक picture जो की recently size में आपका होना चाहिए नहीं कि हाल में photo खिचवाया होना चाहिए upload picture पर click किज़ेगा और जहां पर भी photo रखाऊगा इसे upload कर लिज़ेग then upload section पे click किज़ेगा तो आपका photo यहाँ पे upload हो जाएगा उसके बाद test location यहाँ पे choose करने के लिए बोलाया लेकिन all India कहीं पर भी आपकी हो सकती है test basically आपकी area में ही होगी उसके बाद यहाँ पे अपना full name fill करें then यहाँ पे अपका father's name fill करें gender यहाँ पे अपना select करें आप mail ह female है देख सकते हैं option सबका मिलेगा transgender है वो भी apply कर सकते हैं next यहाँ पे अपना date of birth सबसे पिले day fill करें उसके बाद fill करने के बाद यहाँ पे अपना month fill करें then यहाँ पे आपको अपना year fill करने के लिए बोला जगा अपना year fill अच्छे से fill कर लिजेगा guys उसके बाद नीचे आना है आपका email address हो करेगा यहाँ पे अपना mobile number fill करें alternative mobile number fill कर सकते हैं mobile number जरूरी है mobile number अच्छा surrender करें उसके बाद यहाँ पे address आपको fill करने है current address यहाँ पे फिल करें यहाँ पर permanent address फिल करें current address आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी होगी सबसे पहले house नमर वेगर एरिया उसके बाद street, landmark, village, town, post office अपना district fill करें, state fill करें, city fill करें और अपने area का pin quote fill करें यहाँ पर fill करने के बाद अगर आपका permanent address और present address दोनों same है तो यहाँ पे same है इस पे click करने के बाद दोनों already fill हो जाएगी नहीं ते आप manually अलग-अलग fill कर सकते हैं उसके बाद qualifications की details सबसे पहले 10th की details fill करें, 10th की details में out of 100 में आपको बताना है आपका कितना marks था, यहाँ पे 78, 79, 85, 89, 96, 98, जो भी होगा वहाँ पर fill करना है, board यहाँ पे select करना है, जाकि मैं जहारकन board से हूँ तो आपका जो भी CBC board कुछ भी है, यहाँ पर आपको fill करनी है, next यहाँ पे pass out, अपने passing year क्या था पर इसको चरखानी नहीं करनी है, नीचे आना है, नीचे आने के बाद अपनी यहाँ पर date देनी है, सबसे पहले idea के details, यहाँ पर name आपको fill करनी होगी, उसके बाद trade fill करें, name यहाँ पर idea के नाम fill किसेगा, trade अपना select करें, आप कौन से trade से हैं, देख सकते हैं, काफी सारी trade क option अगर आपको नहीं दिख रहा है, तो आप यहाँ पर other section में click करें, आप other section में click करके अपना idea trade के लिए apply कर सकते हैं, जैसे का अगर आपका यहाँ पर choose करना, तो जैसे यहाँ पर electricity के लिए make select कर लेता हूँ, उसके बाद idea के trade, यहाँ पर अपने idea किया है, कौन से state में किया अपना state select करें, type क्या थी, यहाँ कि कौन सी type थी आपकी, government थी या private थी, दोनों option में आप जिस्ते भी हैं, does not matter से कोई फरक नहीं बड़ता है, apply करें, उसके बाद other please specify, यहाँ कि अपने यहाँ पर other trade चूज करेंगे, तो यहाँ पर other में जो भी trade होगा, को पावेगरा का, enter क दीजेगा, उसके बाद यहाँ पर अपना district select करें, यह वह यह data वहाँ वही चीज़ फिल करनी है, जहाँ पर आपका idea institute है, यहाँ पर institute name फिल करना है, उसके बाद यहाँ पर council, आपको council कौन सा था, hopefully NCVT, SCVT जो भी होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, next यहाँ पर idea की passing year idea का total of percentage, नीचे आना है, other details में आपने qualifications, आपका 12 है, यह भी polytechnic किया है, इसको आपको fill कर सकते हैं, next यहाँ पर कोई other information देना चाते हैं, दे सकते हैं, आधार नमर में करा दिया है, अधरवाज इसको यहाँ पर blank शोड़ देना है, नीचे आने के बाद आपको select files, याने कि document करने के बाद आपको single PDF बनाना है, single PDF पर देख सकते हैं, दस आपको MB से कम होनी चाहिए, उसके बाद PDF बनाने के बाद totally scan करके आपको यहाँ पे upload कर देना होगा, upload करने के बाद जैसे आप उसे upload करते हैं, next आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आपको understanding का message मिलेगा, इसको tick कर कि आपको submit कर देना है अगर आपका submit नहीं हो रहा होगा जैसे कि कुछ blank यहाँ पर आ रहा होगा तो यहाँ पर submit कर लें have you working कहीं पर आप jobs कर लें यहाँ पर देख सकते हैं MSL MSG तो यहाँ पर no कर सकते हैं कर रहें तो yes कीजेगा source दीजेगा यहाँ कि notification का पता आपको कैसे चला throw agency, throw ITI तो यहाँ पर throw newspaper advertisement कहीं भी देख सकते हैं friends बगरा तो आपको यहाँ पर दे देना है कुछ भी उसके बाद यहाँ पर आधार नमर फिल कर लिजेगा जो भी आपका आधार नमर होगा यहाँ पर उसके बाद guys आपका जो form है वो submit हो जागा देख सकते हैं आपकी यह details बेगरा सो करेगी mobile नमर बेगरा ID, email ID और यहाँ पर नीचे बताया जा रहा है you have successfully submitted your details for the event अब आपको wait करना होगा इनके बुलावा का आपको admit कट आएगा उसके बाद आपका exams होगा exams के बाद interview होगी आपकी area में ही होगी interview आपके state में ही होगी interview बिल्कुल इसी तरह से आपको workman की भी fulfill करनी है कोई भी दिक्कात आती है परेसानी आप में comment करें आपकी पूरी help की जागी hopefully guys आज आपने सीखा कैसे मारती सुजिकी का form fill करना है step by step process कहें पेर भी doubt हो comment कर सकते हैं वीडियो पसंद आए हो like करें ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक share करें चैनल पे नए तो ज़रूर subscribe करें चले मिलते नेक्स वीडियो में तद अगले जहिंद